नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग BPSC यानी Bihar PCS Pre 2018 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि आने वाले एग्ज़ाम पीसीएस प्री 2018 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। खासकर जो इसके करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस होंगे वो रिपीट हो सकते हैं, उनमें से कुछ क्वेश्चंस जो है आपको पेपर में मिल सकते हैं आने वाले पेपर में, क्योंकि अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे इस पेपर को तो आपको पता चलेगा कि पीसीएस मेंस के पेपर में भी इससे क्वेश्चंस जो है सीधे तौर पे पूछे गए हैं। तो उससे पहले एक अनुरोध है कि आप लोग जो नए व्यूअर्स हैं चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन पे भी क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको चैनल के अपडेट्स लगातार मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। घड़ी में प्रयोग होने वाला क्वार्ट्ज क्रिस्टल किस चीज़ का बना होता है? तो ये सिलिकॉन डाइऑक्साइड का बना हुआ होता है। ब्रोमीन जो है कैसा द्रव होता है? ये लाल रंग का एक द्रव होता है। वेल्डिंग, जो आयरन वेल्डिंग की जाती है, इसमें कौन सी गैसें प्रयोग होती हैं? तो इसमें ऑक्सीजन और एसिटिलीन दोनों गैसों का मिक्सचर होता है। गैल्वेनाइजेशन या यशदीकरण, हिंदी में जो है अगर आपने लिखा हो देखा हो, यशदीकरण शब्द का प्रयोग होता है। तो इस इसमें परत चढ़ाई जाती है जिंक की यानी जस्ते की। दृश्य प्रकाश या विजिबल लाइट का स्पेक्ट्रम की तरंगदैर्ध्य सीमा क्या होती है? उनतालीस सौ से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के मध्य होती है। कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाला डिटर्जेंट, तो डिटर्जेंट में सल्फोनेट मिलाया जाता है और ये सल्फोनेट जो है किस टाइप का होता है? Alkyl, alkyl benzene sulfonate, alkyl benzene sulfonate, इसको इस तरह से लिख सकते हैं। और आगे देख लेते हैं बाइकार्बोनेट यानी सोडियम बाइकार्बोनेट की बात करें तो ये बेकिंग सोडा होता है, सोडा होता है। और बिस्मथ क्या होता है? ये एक ऑक्सीडाइजर होता है, यानी ये ऑक्सीकारक जो है पदार्थ होता है। ये वह तत्व जो मानव पसीने के माध्यम से उत्सर्जित होता है, तो इसमें से उपरोक्त में से कोई नहीं है, क्योंकि इसका सही आंसर क्या होगा? पसीने में क्या-क्या चीज़ें होती हैं उसके कंपो सो, sodium, potassium, calcium, magnesium, lactic acid और यूरिया, ये सब जो पदार्थ हैं ये पसीने के माध्यम से इनका उत्सर्जन शरीर से होता है। नीला थोथा का रासायनिक रूप क्या होता है? इसको कॉपर सल्फेट कहते हैं। एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित यानी पॉजिटिव जो चार्ज हिस्सा होता है वो क्या होता है? प्रोटॉन होता है। एक ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन की क्रिया कहते हैं या सबलिमेशन।
मानव तंत्र में इंसुलिन किस किसका मेटाबॉलिज्म नियंत्रित करता है? तो इंसुलिन आप जानते हैं कार्बोहाइड्रेट की मात्रा को नियंत्रित करता है शरीर में। निम्न में से एंटीबायोटिक कौन सा है? पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है? तो सबसे ज़्यादा जो है कार्बोहाइड्रेट की मात्रा जो चावल में होती है। निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी है? इन धातुओं में सबसे भारी धातु पारा या मरकरी है। स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, ये किसके किससे बनके मिलके बनी होती है? तो इसमें उपयुक्त में से कोई या उपयुक्त में से एक से अधिक, क्योंकि इसमें कई चीज़ें होती हैं और यहाँ पर दो दो के ही पेयर दिए हुए हैं। तो इसमें आयरन होता है लगभग तिहत्तर परसेंट, क्रोमियम लगभग अट्ठारह परसेंट होता है, निकिल भी होता है जो आठ परसेंट लगभग होता है, और कार्बन होता है एक परसेंट या दो से टू पॉइंट फाइव परसेंट तक ये हो सकता है। और इसमें इन तत्वों की थोड़ी थोड़ी मात्रा बढ़ती घटती है, क्योंकि जिस तरह का स्टेनलेस स्टील बनाना है उस हिसाब से उसमें चेंज होते हैं। तो चार प्रमुख धातुएं लोहा, निकिल, क्रोमियम और कार्बन, ये चार इसमें पाई जाती हैं। सिरके का रासायनिक नाम क्या होता है? एसिटिक एसिड होता है। टूटी हुई हड्डियों की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का में क्या प्रयोग किया जाता है? जिप्सम का प्रयोग होता है। एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो पर, दो परमाणु बाईवैलेंट बॉन्ड से यानी द्विबंध से जुड़े होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? एल्कीन कहलाते हैं। <clears throat> कार के बैटरी में प्रयोग होने वाला एसिड या अम्ल कौन सा है? सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। सोडा वाटर की बोतल से कौन सी गैस निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। निम्नलिखित स्मार्ट शहरों में से कौन सा दिन में हंड्रेड परसेंट नवीनीकरणीय ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला शहर बन गया है? द्वीप। ये क्वेश्चन अभी रिपीट हुआ था पहले भी। महमूद अबू जीन ने 2018 UNESCO oblique Guillermo Cano World Press Freedom पुरस्कार जीता है। ये किस देश से संबंधित है? मिस्र से संबंधित है। द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास हरिमौ शक्ति 2018 किन देशों के बीच आयोजित हुआ है? तो भारत और मलेशिया के बीच में आयोजित हुआ है। मैंने अपनी करंट अफेयर्स के नोट्स में जल्दी पढ़ाया आपको। किस केंद्रीय मंत्रालय ने उन्नत भारत अभियान का दूसरा संस्करण लॉन्च किया है? तो ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। गूगल इंडिया के सहयोग से किस केंद्रीय मंत्रालय ने इनक्रेडिबल इंडिया पर 360 वर्चुअल रियलिटी या जिसको वीआर कहेंगे शॉर्ट में वीडियो लॉन्च किया है? पर्यटन मंत्रालय ने।
भारत का पहला राष्ट्रव्यापी खाद्य पुरातत्व सम्मेलन आर्कियोब्रोमा की मेजबानी किस शहर ने की है? मुंबई ने की है। 2018 विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? 138वीं रैंक है। फिर आगे देखते हैं, किस संस्थान को पेटेंट और व्यवसायीकरण के लिए शीर्ष आर एंड डी संस्थान संगठन पुरस्कार की श्रेणी में 2018 का राष्ट्रीय बौद्धिक राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मान दिया गया है वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद को। केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक कौन सा राज्य सर्वाधिक भिखारियों वाले राज्य की सूची पे है? तो सबसे ज़्यादा भिखारियों की संख्या कहाँ पर पाई गई है? पश्चिम बंगाल में पाई गई है। 100 परसेंट सौर चालित स्वास्थ्य केंद्र वाला कौन सा जिला भारत का पहला जिला बन गया है? सूरत। यहाँ पर जितनी भी जो है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं या स्वास्थ्य केंद्र हैं वो नवीनीकरणीय ऊर्जा के स्रोतों से संचालित हैं। सिडनी में 2018 का आईएसएसएफ जूनियर शूटिंग विश्व कप में पुरुषों के 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल स्वर्ण स्पर्धा में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? अनीस भानवाला। कामरूप में गांवों को विकसित करने के लिए किस राज्य सरकार ने airport authority of India AAI के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? असम ने किए हैं। किस रॉकेट वाहन से इसरो ने जीएसएलवी सिक्स ए उपग्रह सफलतापूर्वक जीएसएटी है, सॉरी ये G S A T six A उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो जीएसएलवी एफ एट के द्वारा ये लॉन्चिंग की गई है। 2018 का अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की थीम क्या थी? वन और स्थायी शहर। और अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च। अगर नहीं पता है तो उसको जान लीजिए। मिस्र के नए राष्ट्रपति के रूप में किसको चुना गया है? अब्देल फट्टाह अल सीसी को चुना गया है। 2017 के लिए प्रतिष्ठित जेसी डैनियल पुरस्कार के लिए कौन चुने गए हैं? श्री कुमारन थम्पी। भारतीय सेलुलर एसोसिएशन द्वारा जारी किए गए हालिया आंकड़ों के मुताबिक भारत ने मोबाइल फोन बनाने में विश्व में कौन सा स्थान हासिल कर लिया है? दूसरा स्थान हासिल कर लिया है। गरीब लड़कियों के विवाह के लिए किस राज्य में रूपश्री योजना की शुरुआत की गई है? पश्चिम बंगाल में। नीति आयोग ने अटल न्यू चैलेंज लॉन्च किया है, जिसके तहत अभिनव उत्पादों और समाधानों को कितनी राशि तक का अनुदान प्रदान किया जाएगा? एक करोड़ तक का अनुदान मिलेगा इनको। ई कॉमर्स पर राष्ट्रीय नीति के लिए गठित फ्रेमवर्क पर थिंक टैंक की पहली बैठक की अध्यक्षता सुरेश प्रभु, जो केंद्रीय मंत्री हैं, उनके द्वारा की गई है। बिहार के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? पूर्णिया जिला।
निम्नलिखित में से कौन सा भारत के बिहार राज्य में मौजूद एकमात्र यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों में शामिल है? महाबोधि बिहार। दक्षिण एशियाई समुद्र क्षेत्र में कच्चे तेल और रासायनिक प्रदूषण पर सहयोग के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और एसएसीआईपी के मध्य समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है। एसएसीआईपी का पूरा नाम क्या है या ये क्या है? तो दक्षिण एशिया सहकारी पर्यावरण कार्यक्रम का ये शॉर्ट फॉर्म है। पर्यटन सहयोग को बढ़ाने के लिए हाल ही में किस राज्य सरकार ने दक्षिण कोरिया के साथ एमओयू साइन किया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने साइन किया है। भारतीय वन अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद ने वन आधारित समुदायों का समर्थन करने के लिए TIFAC के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। ICFRI का मुख्यालय कहाँ पर है? ये देहरादून में स्थित है। निम्नलिखित में से किस टीम ने गंगा नदी बेसिन में भूजल आर्सेनिक अनुसंधान पर परियोजना के लिए न्यूटन भाभा फंड जीता है? भारत यूके की संयुक्त टीम ने। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? पक्की ईंटों से बने इमारत। मेगस्थनीज दूत था सेल्यूकस का। कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र किस पर आधारित है? शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास पे। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? त्रिपिटक बौद्ध धर्म की धार्मिक पुस्तक है। अशोक के धम्म का मूल संदेश क्या है? शांति एवं अहिंसा। मौर्य सम-, समाज का सात वर्गों में विभाजन विशेष रूप से इसका उल्लेख कहाँ किया गया है? मेगस्थनीज की पुस्तक जो इंडिका है उसमें। प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान ने किसके शासन में भारत की यात्रा की थी? चंद्रगुप्त द्वितीय की। चोल काल किसके लिए प्रसिद्ध था? ग्राम पंचायतों के लिए प्रसिद्ध था। दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक द्वार को गोपुरम कहते हैं। विजयनगर साम्राज्य का अवशेष कहाँ से मिलता है? हम्पी से मिलता है। वह प्रथम मुस्लिम शासक कौन है जिसने शासन के सिद्धांत को राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत के समान प्रतिपादित किया? बलबन। भारत के में कागज का प्रयोग कब से प्रारंभ हुआ? लगभग बारहवीं शताब्दी से। यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश किसके दरबार में हुआ? अकबर, अकबर के दरबार में। भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ? अकबर का शासन था उस समय। निम्नलिखित में से देसी रियासतों को अंग्रेजों ने अपने क्षेत्र में नहीं मिलाया था? ग्वालियर को। गांधी जी के नमक सत्याग्रह का एकमात्र उद्देश्य क्या था? नमक कानून को निरस्त करना। 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ पर हुआ था? केरल में हुआ था। भारत में स्वदेशी आंदोलन किस दौरान हुआ था?
बंगाल भारत विभाजन के विरुद्ध यह आंदोलन हुआ था। बिहार प्रोविंशियल किसान सभा का गठन कब हुआ था? 1930 में हुआ था। किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग राज्य बना था? भारत शासन अधिनियम या भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत। निम्नलिखित में से किस कमेटी या आयोग ने न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की थी? अशोक मेहता कमेटी ने। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है? सार्वजनिक अनुशासन का रख रखाव। पंचायती राज प्रणाली किस सूची में है? राज्य सूची में है। किस राज्य, किन राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के 50 परसेंट आरक्षण को वैध किया है? तो बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और हिमाचल चारों राज्यों में ये व्यवस्था की गई है। धन विधेयक पेश किया जा सकता है केवल लोकसभा में। भारतीय संविधान की प्रकृति कैसी है? प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्म। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। भारत के प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होते हैं? लोकसभा के प्रति। संसद बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या है? 25 वर्ष। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? पैंसठ वर्ष आयु है। केंद्र सरकार द्वारा उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन होता है? कैबिनेट सेक्रेटरी या हिंदी में मंत्रिमंडलीय सचिव। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में एक समस्या है असंगठित क्षेत्र, क्योंकि इसका डाटा जो है ऑथेंटिक डाटा उपलब्ध नहीं हो पाता है। भारत में कृषि पुनर्वित्त प्रदान करने के लिए शिखर स्तर या शीर्ष स्तर के बैंक का क्या नाम है? कृषि तथा ग्रामीण राष्ट्रीय बैंक। चौदहवें वित्त आयोग के अनुसार विभाजन योग शुद्ध केंद्रीय राजस्व कर में राज्यों का भाग कितना है या प्रतिशत कितना? बयालीस प्रतिशत। भारत में किस क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्विटी प्रवाह उच्चतम है? सर्विस सेक्टर में यानी सेवा क्षेत्र में। भारतीय रिजर्व बैंक का वर्तमान गवर्नर कौन है? उर्जित पटेल। भारत में सीमांत कृषि भूमि जोत का आकार कितना निर्धारित है? एक हेक्टेयर से कम अगर जमीन होती है तो उसको सीमांत कृषि या सीमांत कृषक कहते हैं। वैश्वीकरण में सम्मिलित क्या नहीं होता है? सार्वजनिक क्षेत्र की इक्विटी का विनिवेश ये सम्मिलित नहीं होता है। भारत में अर्थ शोधन निवारण अधिनियम कब से लागू हुआ? वर्ष 2005 से। शब्द संक्षेप ट्रिम्स से क्या बनता है? व्यापार संबंधित निवेश उपाय। नीति आयोग कब अस्तित्व में आया था? 1 जनवरी 2015 को। गुल्लक बच्चा बैंक कहाँ पर स्थापित है? पटना में। भारत सरकार ने अखिल भारतीय थोक कीमत सूचकांक के लिए आधार वर्ष 2004-5 के स्थान पर अब क्या कर दिया है? 2011-12 कर दिया है।
भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार पुरुषों एवं स्त्रियों दोनों के में प्रतिशत साक्षरता किस राज्य की न्यूनतम है? बिहार की। बिहार में नवीनतम वार्षिक प्रति व्यक्ति बिजली का उपभोग कौन से स्थान पर है? ये सभी राज्यों में न्यूनतम से द्वितीय स्थान पर है। बिहार में कृषि भूमि जोतों का औसतन आकार दूसरे राज्यों की तुलना में, तो इनमें से कोई भी सही नहीं है। भारत के किस राज्य की वर्तमान मूल्यों पर नवीनतम प्रति व्यक्ति आय न्यूनतम है? बिहार की। भारत के किस राज्य में कपास का औसतन उत्पादन सर्वाधिक है? तो इसमें से कोई नहीं या दोनों स, कोई दो सही हो सकते हैं। तो कपास उत्पादन में जो आंकड़ा है उसके अनुसार महाराष्ट्र नंबर एक पे है, दूसरे नंबर पर गुजरात और तीसरे नंबर पर तेलंगाना। ये क्रम है जो लेटेस्ट रिपोर्ट है उसके अनुसार। बिहार में प्रति एक लाख जनसंख्या पर सड़क की लंबाई कितनी है? न्यूनतम है। दस हजार ईसा पूर्व में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? तो इसमें से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा उपागम प्रोफेसर अमर्त्य सेन से संबंधित है? सक्षमता उपागम। कॉकेस प्लेट ये किनके मध्य पाई जाती है? तो मध्य अमेरिका तथा प्रशांत प्लेट के बीच में पाई जाती है। कौन सा विश्व का कहवा पत्तन के नाम से जाना जाता है? सैंटोस जो बंदरगाह है वो जाना जाता है। <clears throat> USA का रस्ट बाउल निम्नलिखित में से किस प्रदेश से संबंधित है? ग्रेट लेक्स प्रदेश। निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक वनों के वनों के अंतर्गत पाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित है? जलोढ़ मिट्टी। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य रबड़ के उत्पादन में अग्रणी राज्य है? केरल। भारत के कुल विद्युत उत्पादन में जल विद्युत का योगदान कितना है? 22% लगभग। राष्ट्रीय राजमार्ग एक जोड़ता है हल्दिया से इलाहाबाद को, राष्ट्रीय जलमार्ग है सॉरी वो। भारत के जनसंख्या के अध्ययन में कौन सा जनगणना वर्ष डेमोग्राफिक डिवाइड के नाम से यानी जन जनसंख्या का विभाजनकारी वर्ष कहा जाता है 1921 को। राजस्थान राज्य का खेतरी बेल्ट तांबा खनन के लिए प्रसिद्ध है। तमिलनाडु में सर्वाधिक सूती वस्त्र के कारखाने कोयम्बटूर में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुहा के पास गंगा में मिलती है? पुनपुन नदी। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायु किससे प्रदर्शित की जाती है? सी डब्ल्यू जी से द्वारा। त्रिवेणी नहर किस नदी पर निर्मित है? गंडक नदी पर। मुजफ्फरपुर, दरभंगा और चंपारण जिलों में कौन सी मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? नवीन जलोढ़क। जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ है? पावापुरी में। बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला कौन सा है? पूर्णिया। कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है?
चूना पत्थर के लिए। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया जिसका नाम था कृषक समाचार। 1934 में पहली बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव थे जेपी यानी जयप्रकाश नारायण। पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की शाखा स्थापित की थी सचिननाथ सान्याल ने। बिहार से भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। 1922-23 में मुंगेर में किसान सभा का गठन श्री कृष्ण सिंह द्वारा किया गया था। बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किया था श्री कृष्ण सिंह ने। राजेंद्र प्रसाद ने किसे पाकिस्तान का जन्मदाता कहा था? लॉर्ड माउंटबेटन को। इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना की गई थी लॉर्ड कर्जन द्वारा। पटना लॉन का गांधी मैदान के रूप में नामकरण कब हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। बंगाल विभाजन की घोषणा 19 जुलाई उन्नीस सौ पाँच को की गई थी। बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो इनमें से एक से अधिक है, इसलिए जो इसमें लास्ट ऑप्शन होगा, इसमें फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी और के टी तैलंग, ये तीन के द्वारा मिलकर जो है तीनों इसके संस्थापक थे। डब्ल्यू सी बनर्जी से का इससे संबंध नहीं है। कर्नल वाइली की हत्या के आरोप में किसे मृत्युदंड दिया गया था? मदन लाल ढींगरा को। भारतीय उच्चायुक्त के पद किस अधिनियम से सृजित हुआ था? भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा। नाउ और नेवर ये पैम्फलेट किसने लिखा था? मोहम्मद इकबाल ने लिखा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था?